मध्य प्रदेश के हरदा और देवास जिले की सीमा पर बसे नेमावर में सोमवार को 35 परिवार के लगभग 190 महिला पुरुष ने घर वापसी की है। ये dharm parivartan जीवनदायिनी मां नर्मदा के तट पर संतों के सानिध्य में हुआ। dharm parivartan करने वाले परिवारों ने हिंदू धर्म में वापसी करने के बाद खुशी जताते हुए कहा कि अपने पूर्वजों के धर्म में वापसी कर खुशी हो रही है। दरअसल ये मामला खाते गांव तहसील के जामनेर ग्राम और उसके आसपास के क्षेत्र का है, जहां सोमवार 35 परिवारों ने मुस्लिम में दोबारा हिंदू धर्म वापसी की। संतों ने dharm parivartan करने वालों का सबसे पहले मंत्रोच्चारण कर शुद्धिकरण करवाया। इसके बाद मुंडन संस्कार करवाकर नर्मदा नदी में स्नान करवाया और जनेऊ संस्कार किया। बाद में संतों ने आहुति देकर उनका नामकरण किया। इसके बाद dharm parivartan करने वाले लोग प्राचीन सिद्धेश्वर मंदिर पहुंचकर पूजा अर्चना की और शंभु भोलेनाथ के जयकारे लगाए। dharm parivartan करने मोहम्मद शाह ने कहा कि परिस्थितिवश हमने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था, लेकिन आज भी हमारे रक्त में पूर्वजों का खून दौड़ रहा है, जिसने हमको हमारी जड़ों से जोड़ रखा था। एक अन्य धर्मांतरण करने वाले रफीफ ने बताया कि वह अब रामा हो गए हैं। उन्होंने कहा कि हम भटक गए थे, आज हमारी घर वापसी हुई है। dharm parivartan कर मुस्लिम से हिंदू बनी महिलाओं ने भी इस बात की खुशी जताई, जहां उन लोगों ने चर्चा के दौरान कहा, अब हम हिंदू बन चुके हैं। आनंद गिरी महाराज ने बताया कि जिन परिवारों की घर वापसी हुई है, उनके पूर्वजों ने किसी वजह से अपने धर्म को छोड़कर अन्य धर्म अपना लिया था। सभी लोगों ने संतों के आशीर्वाद से आज दोबारा अपने मूल सनातन धर्म में वापसी की। इस दौरान सभी लोगों का विधि विधान से सनातन धर्म वापसी कराई गई, साथ ही विशेष स्नान करवाए गए, जिससे इनकी धर्म में वापसी हो सके। जिन लोगों ने सनातन धर्म अपनाया, उन्होंने आज एक स्वर में इस बात का वचन लिया कि अब वे सनातन धर्म में रहकर इसका पालन करेंगे। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।